जब भी कोलियस का प्लांट लेगी होते जाते हैं बुशी नहीं हो रहा है तब हम क्या करते हैं एक ही काम कर देते हैं उनमें पिंचिंग करते हैं नहीं तो कट कर देते हैं बरबर कट करने से पिंचिंग करने से पौधा आपको कभी लंबाई में नहीं बढ़ता है आज को वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बिना पौधा को काटिंग करके पिंचिंग करके आप पौधा को कैसे लंबा भी बना सकते हो और घना भूशी भी बना सकते हो मेरा पौधा देखिए कितना लंबे हो चुका है और हार नोड एरिया से आप देखिए ये ब्रांचेस निकल रहे है पत्ता नहीं सिर्फ ब्रांचेस निकल रहे है तो पौधा को लंबे करने से आपको एक benefit मिलेगा जितना पौधा लंबा होगा ब्रांचेस लंबा होगा उतना ज़्यादा node area आपको मिल जाएगा और उसी node area से जब new new branches निकलते है तो कितना branches आपके पास आएगा अपका plant कितना घना हो जाएगा देखिए मेरा प्लांट कितना घना हो चुका है और इतना बंचेस भी देखिए कितना लंबा लंबा है मैंने इसको कटीन कराई नहीं देखिए ये मेरा दूसरा कोलियस का प्लांट है आप इसमें अपलाई करके मैं आपको दिखाऊंगे कि किस तरीके से मैंने ये प्रोसेस को फॉलो कर रही हूँ कि प्लांट लंबा भी हो रहा है लेगी नहीं हो रहा है पर घना भी हो रहा है मेरा कोलियस का पौधा देखिए मैं आपको घुमा घुमा के दिखा रही हूँ जहां पे नोड एरिया आपको दीख रहा है इहां से बंचेस निकल रहे है पत्ता नहीं निकल रहे है तो जितना बंचेस निकल के आएगा उतना ही पौधा आपको घना होता जाएगा देखिए ह और नोड अरिया आपको दिखा रही हूँ हर नोड एरिया से सिर्फ बंचेस आपको देखने को मिलेगा कहीं पर बंचेस बड़ा हो गए कहीं पर बंचेस निकल के आ रहे चोटा-चोटा तो मैंने यहां पर कौन से प्रोसेस फॉलो किया है तो ओ मैं आपको इस वीडियो में जानकरी दूँगी तो प्लीज वीडियो में बना रखना और मेरे सब जुरे रहना कोलियस प्लांट हमसे इसका खुबसूरत लिप्स के लिए लगाते हैं इनमें जब फूल खिलता है फूल हम कट कर देते हैं तो प्लांट को खुबसूरत लिप्स निकालने के लिए हेल्दी बहुत जड़ूरी है विंटर में आपको कम्प्लीत धूप देना है पूरा दिन काई धूब दे जिए क्योंकि विंटर में सॉफ्ट धूब निकालते हैं तो कोलियस के लिए सॉफ्ट और संलाइटी पसंदीदर होता है तो इंटर में आप पूरा धूप दिजिए और सामा के अरियामि आप राग देंगे तो प्लान खना बनने का प्रोसेस कंप्लीट संथसिस के बिना प्लांड का लीवस अच्छा नहीं निकलकर आएगा प्लांट घेल्दी नहीं हो सकता है सबर में इसमें पानी आपको डेली देना है विंटर में आप मिट्टी चेक करके देना क्य तो इसका स्टेम्प से क्या हो जाता है पानी कम होने लगता है घी हाइडर्ट के बजाए यह प्लांट आपका सूख जाएगा इसका पत्ता में पानी नहीं पहुचेगा पत्ता में भी मॉइस्टर नहीं रहेगा तो इसका लीप्स भी जढ़ जाएगा इसलिए पानी आपको करना है पर सौगी नहीं करना सौगी करने से रूट खड़ाब हो जाएगा इन में नाइट्रोजन बेस फाटिलाजर की फॉस्पोरस बेस फाटिलाजर आपको देना है और जब मिट्टी में अप गुराई करेंगे गम लेके एकदम किनारे किनारे बड़ाबार आपको इसके बहुत ही संव्ट रहता है फाटिलाजर का बात करूँ तो आपको सिब ऑर्गानिक फाटिलाजरी कोलियस प्लान के लिए चुनना है केमिकल फाटिलाजर अप इस्तेमाल मद करिए और गानिक कोई भी किचेन कॉम्पोस्टों लीव कॉम्पोस्टों भार्मी कॉमपोस और अध्लीव कंपूस देने के बाद मैं आट करूंगी नीम खली एक मुठी नीम खली काफी है तो यह भी साइट साइट में डाल दूंगी कोलियस प्लांट में आपको ज्यादा फार्टी लेजर के इस्तिमल नहीं करना है जब आप देखना कि आपको प्लांट ग्रोथ नहीं बना लेंगे आप देखें होंगे जब कोलियस प्लांट लेगी होते जाते हैं तो उसका जो नोड एरिया है ना उसमें कोई ब्रंचेस रहता है ना इसमें कोई लीपस रहता है तो आपको क्या करना है यहां पर बिल्कुल खाली छोड़ देना है जो एक-दो लीब्स भी रहता है तो लीब्स को भी आपको हटा के देना है जैसे नोट जरिया से आप लीब्स को हटाते जाएंगे तो और उसके साथ साथ आप ग्रोथ के लिए फार्टी लैजर दे दीजिगे तो आप देखना कुछ दिन बाद छोटा-छोटा जैसे आपको दिखा रही हूं एक जो लीज अप देख रहे हैं ये लीज है में लीज जाब प्लांट धिरे भाड़े होते जाते है तो एक ये करके हार नोड में निकालते रहते हैं देखिए ये अपको दिखा रहे हूं इस जो उपर के तरफ से जो ग्रोह हो रहाए plant का एक एक करके leaves निकाल रहे है आप यहाँ पर कोई branches देख नहीं पाएंगे तो पहले plant में leaves निकालते है तो अब क्या करना है इस जो मेंन li жष आप देख रहे हैं इसी को आपको हाटाते जाना है देखिए मैंने यहां पे कोई लीब्स नहीं छोड़ा जो मेन लीब्स है इसके बदले में क्या हुआ देखिए जहां जहां पे लीब्स नोट एरिया से मैंने लीब्स हटाए उहां से छोटा छोटा ब्रांचेस आना शुई हो गए तो मैंने यहां से लीब्स नहीं करना कोई काटिंग नहीं करना से बीच में जो आपका PSA Pra làm को निकालते रहता है उसी को आपको हटाते जाना है पर एकवं आगे के तरफ अपनी नहीं हाटाना जैसे plant के तरह बढ़ते जाएगा और आपको पीछे-पीछे क्या करना है एं लीपाथाने के काम करते जाना है खेर आफ देखना बहुत ही जल्दी आपका प्लांट घणार हो जाएगा बुषी हो जाएगा और लंबबी हो जाएगा तो आप भी सपोसेस को फॉलो कर prata और क्या result है प्लीज जरूर मेरो को comment section में बताना और plant में किस तरीके से आपको पानी देना है जब भी आप पानी देंगे एकदम lips के उपर से आपको पानी देना है इससे plant बहुती अच्छा लगेगा सुंदल लगेगा बिलकुल fresh लगेगा और कोलियस प्लांट में कोई paste insect का अटक नहीं होता है कोई इंसिक्टिसाइड पेस्टिसाइड आप यूज मत करना इवेन आप नीम आयल ज्यादा हो जाता है तो इसका लीप जलना शुरू हो जाता है इसका लिप्स का बिल्कुल लग रहा है कि बर्न हो गए जब आप पानी दे रहे प्लांट में तब तो शावारिंग करके दे रहे तो कोई प्रॉब्लेम नहीं होगा आपका प्लांट हेल्डी रहेगा तो फ्रेंस यही था आज का वीडियो बताना आपको वीडियो कैसे लगे और जरूर मेरे को आपका भी रेजाल बताना तो यहाँ पर वीडियो को इन करते हैं फ्रेंस वीडियो अच्छ लगे तो लाइक कर लेना और मेरे साथ कानेक रहने के लिए चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना थैंक्यू सो